नवश्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल सान फैसन डिजाइनर में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक काफी सुन्दर सा नेक डिजाइन बना कर दिखाएंगे और ये डिजाइन हम कुछ पट्टियों की साहता से बनाएंगे ये हमने औरे कपड़े को पलट कर आधा इन चोड़ी पट्टि बना रख्या और परेश से अच्छी तरीके से बैठा रखा है और इस डिजाइन को बनाने के लिए हमने याँ पर दो बुकरम के पीस लिए हुए हैं एक छोटा और एक बड़ा छोटे पीस से हम बैक में डिजाइन बनाएंगे और बड़े पीस से फ्रंट में तो सबसे पहले हम इसका साइज आपको बता देते हैं चोड़ाई हमने ले रख्या है बारा इंच और लंबाई दस इंच इसे ऐसे बीच से फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड करने के बाद अब हम यहाँ पर कुछ मार्क लगाएंगे तो मार्क हमें यहाँ से दस इंच पर लगा लेना है दस इंच का हाफ करने के बाद पाच इंच पर हम यहाँ पर निशान लगा लेंगे और लंबाई आट इंच इस परकार से हम सभी निशानों को आपस में मिला लेंगे और यहाँ पर ऐसे वियाकार में एक मार्क लगाएंगे उसके बाद हमें अंदर की साइड से कटिंग कर लेनी है और उसके बाद एक इंच दूरी से बाहर की साइड से भी हम कटिंग कर लेंगे तो यह देखिए हमारे नेक की जो ब्रोडनेस है वो यहाँ पर दस इंच आ गई है अब इसे हम अपनी कुर्ती के कपड़े पर रख लेंगे और कुर्ती के कपड़े पर रखने के बाद इसे सिलाई लगाकर यहाँ पर अटेच कर देंगे आप चाहे तो प्रेस लगाकर भी से अटेच कर सकते हैं हमने अपने नेक को कपड़े पर अटेच कर दिया है और साथ ही बाहर से आधा इंच कपड़ा बुकरम के उपर फोल्ड कर दिया है इसके बाद हम यह जो हमारा अंदर का पीस है इसे उठाएंगे और इस पर अपने हले के कटिंग करेंगे जिस पर हम पट्टी लगाएंगे यहां से तीन इंच पर हम ब्रोडनेस का निशान लगाएंगे और नीचे की साइड भी हम तीन इंच पर निशान लगाएंगे और इन दोनों निशानों को ऐसे आपस में मिला लेंगे ऐसे और अब हम इसकी अंदर से कटिंग कर देंगे इस परकार से उसके बाद हमें एक पेपर ले लेना है यह हमने पेपर लिया हुआ है और इसे इसके उपर ऐसे रख लेना है और रखने के बाद इसके चारो तरफ हम निशान लगा देंगे और इसके अंदर साइड भी एक निशान लगा देंगे निशान लगाने के बाद अब हम इसके उपर पट्ट्या लगाएंगे तो पट्ट्य हम कुछ इस परकार से लगाएंगे ऐसे हमें अपनी सभी पट्टी बिल्कुल मिला कर ऐसे लगा देनी है यहां पर बिल्कुल हमारी पट्टी, मराबर सारी मिल जानी चाहिए और इनके उपर हम सिलाई लगा देंगे पहले हमें अपनी सभी पट्टी आपस में मिला कर रख लेनी है और उपर की साइड सिलाई लगा लेनी है उपर की साइड सिलाई लगा कर हमने अपनी सभी पट्टी अटेच कर दी हैं इसके बाद हम नीचे की साइड सिलाई लगाएंगे सबसे पहले हमें सेंटर की पट्टी को सीधा रख लेना है और हमें यहां से सिलाई शुरू करनी है और इसी परकार से हम अपनी सभी पट्टियों को सीधा रखते हुए सिलाई लगा देंगे नीचे की साइड सिलाई लगा कर हमने अपनी सभी पट्टियों को टेच कर दिया है अब हम बार की साइड से आधा इंच पेपर छोड़कर एक्स्ट्रा पेपर की कटिंग कर देंगे एक्स्ट्रा पेपर की कटिंग करने के बाद अब हम अपने नेक को अपनी कुर्ती में अटेच करेंगे यह हमारा नेक है और यह हमारी कुर्ती का फ्रंट भाग है यह हमने सीधी तरप से फैला रखा है नीचे हमारी उग्टी साइड है और उपर सीधी तो उपर की साइड हम कट से कट मिलाकर अपने नैक को ऐसे रख लेंगे मिल्कुल सेंटर में और बीच में एक कच्ची सिलाई लगा लेंगे इससे हमारा नैक इधर उधर नहीं लेगा और उसके बाद हम बुकरम के बराबर बराबर एक सिलाई लगा लेगे सिलाई लगा देने के बाद अंदर के कपड़े के एक्ष्ट्रा कटिंग कर देगे ऐसे एक वाटर इंच कपड़ा छोड़ कर और गोलाई में छोटे-छोटे कट लगा देगे और इसके बाद हम अपने नैक को ऐसे अंदर की साइड पलट लेगे और पलटने के बाद एक कच्ची सिलाई लगा देगे कच्चे सिलाई लगा अगर हमने अपने नैक को अच्छी तरीके से जमा लिया है इसके बाद हम अपने पैटन को इसमें अटेच करेंगे इस परकार से सेंटर में ऐसे रख लेंगे और मार्क के उपर-उपर हम ऐसे रखकर अपने नाइक के उपर कन्नी की सिलाई लगा देंगे सिलाई लगा कर हमने अपने पैटन को अपने नाइक में टेच कर दिया है उसके बाद हम अपने हले की कटिंग कर लेंगे यह हमने अंदर की साइड से एक्ष्ट्रा पेपर को काट दिया है उसके बाद हम अपने बैक भाग को तियार करेंगे तो सबसे पहले हमें अपने न्या की कटिंग करने के लिए एक बुकरम का पीस लेना है जिसकी चोड़ाई हमने आठ इंच ली हुई है और लंबाई हमारी आठ इंच है दोनों हमारी आठ और आठ इसे ऐसे बीच से फोल्ड कर देंगे और यहां से दो इंच पर हम एक निशान लगाएंगे यह हमारा खुलने के बाद चार इंच आ जाएगा तो अब हमें नीचे से एक इंच और उपर से भी एक इंच निशान लगाकर इसे ऐसे बूंदाकार में ऐसे यह हमारा ड्रोपाकार आ गया है इसकी कटिंग कर लेंगे अपने नैक की कटिंग कर लिये हैं और इसे उपर की साइड से जिदर हमारी नोख है इससे कट कर लेंगे और अब हम इसे कपड़े पर अटेच करेंगे हमने अपने नैक को कपड़े के उपर अटेच कर दिया है और बार की साइड से आधा इंच कपड़ा वुकरम के उपर फोल्ड कर दिया है इसके बाद इसे हम अपनी बैक में अटेच करेंगे तो सबसे पहले हम अपनी बैक को ऐसे थोड़ा कट करेंगे इस पर भी हम अपने हल्ले का निशान लगाएंगे यह हमने यहां से तीन इंच पर निशान लगा लिया है और उपर से नीचे एक इंच का निशान लगाए है और इसके हम कटिंग कर देंगे और इसके नीचे हमें अपने नैक को रख लेना है यह देखिए अब हमें अपने नैक को इसके नीचे रख लेना है और ऐसे ही हमें इसके बीच में एक सिलाई लगानी है और उसके बाद बुकरम के बराबर बराबर सिलाई लगाकर अंदर के कपड़े की कटिंग कर देनी है वाटर इंच कपड़ा छोड़कर और ऐसे अंदर की साइड पलटने के बाद इसके उपर भी हमें कच्ची सिलाई लगा लेंगे जो कि हमें तुर्पाई करने के बाद उखेड़ देनी है यह हमारा बैक तैयार हो गया है इसके बाद हम अपने फ्रंट बाग को बैक में अटेच करेंगे ऐसे हमारे दोनों भाग सीधे अंदर की साइड आ जाएंगे और उड़टे भाग बाहर की साइड और ऐसे कंधी रखने के बाद एक पैर सिलाई लगा कर इसे अटेच कर देंगे और यह हमने अपने बैक और फ्रंट को आपस में अटेच कर दिया है कंधी जोड़कर अब हम इस पर कोलर पट्टी लगाएंगे उससे पहले हम अपनी कोलर पट्टी को माप लेते हैं कि ऐसे और यह आ गई हमारी कोलर पट्टी सोला इंच सोला इंच पट्टी के हम कटिंग करेंगे बुकरम के पीस पर ऐसे आट इंच पर हमने यह निशान लगा लिया है अब हम यहां से दो इंच अंदर की साइड ऐसे निशान लगाएंगे गोला कार में ऐसे और उसके बाद हम पट्टी को ऐसे माप लेंगे आट इंच गोलाई में और यह हमारी यहां पर आ गई है क्या हमारी गोलाई है तो इससे हमारी पट्टी का निशान बढ़ गया है अब हमें यहां से एक इंच चोड़ी पट्टी यहां से बना लेनी है ऐसे गोलाई में और एक एक इंच का निशान हम पूरे अपने पूरे वुकरम पर लगा लेंगे और इन सभी निशानों को ऐसे आपस में मिला लेंगे और फिर हम इसकी कटिंग कर देंगे और यह देखिए यह हमारी पट्टी खोलने के बाद 16 इंच तयार हो गई है अब हम इसे अपने मैचिंग कपड़े पर अटेच करेंगे इस परकार से अब हम आपको बता देते हैं कि हमें कैसे अपनी पट्टी को अटेच कर लेना है ऐसे हम इसे यहाँ पर रखेंगे और उपर की साइड हम एक सिलाई लगाएंगे ऐसे बराबर हमें एक पैर सिलाई लगा लेनी है और अब हमें बाहर की साइड से एक पैर कपड़ा मोड़कर इसके उपर वे एक सिलाई लगा देनी है और इसके बाद एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर देंगे और इसे चार दरब से एक पैर एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़कर कटिंग कर देंगे और इसके बाद हमें यहां पर फिर से यहां पर अपने मैचिंग कपड़े पर रख लेना है और बुक्रम के बराबर बराबर इस साइड हमारी बुक्रम चमक रही है उस साइड बुक्रम के बराबर बराबर हमें एक सिलाई लगा देनी अब हम एक पेर एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़कर इसकी कटिंग कर देंगे दोस्तों बहुत ही खुबसूरत ये कुर्ती बनने जा रही है हमारी वीडियो को एंड तक जुरूर देखे और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूले अब हमें इस परकार से अपनी पट्टी को पलट लेना है और इसके उपर एक कंदी की सिलाई लगा लेनी है ये हमने उपर की साइड कंदी की सिलाई लगा ली है और ये हमारा खुला भाग रहा गया है ये हमारे कुर्ती में अटेच हो जाएगा और अब हमें बाहर की साइड से एक पैर कपड़ा छोड़कर एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेनी है और ये हमारी कोलर पट्टी बनकर तयार हो गई है अब हम एक सेंटर का कट यहां पर लगाएंगे एक हलका सा कट और उसके बाद इसे अपनी कुर्टी में अटेच करेंगे और इसी परकार से हम अपने जो नेक का हमारा सेंटर है उस पर बही हमें एक निशान लगाएंगे और सेंटर से सेंटर मिला कर अब हमें क्या करना है अंदर की साइड से इस परकार से अपनी पट्टी को बाहर की साइड ऐसे उल्टा करके रख लेंगे और यहाँ पर एक पैर की सिलाई लगाते हुए चले जाएंगे पहले इधर की साइड और फिर इधर की साइड इससे हमारी पट्टी का सेंटर बिल्कुल बराबर आ जाएगा और यह देखे एक साइड हमने पट्टी लगा दिया है और अब हम इसी परकार से अपनी पट्टी को दूसरी साइड भी लगाते हुए चले जाएंगे और यह देखे हमारी पट्टी चार तरफ से इसके उपर चड़ गई है और अब हम अपनी पट्टी को सीधी साइड ऐसे रख लेंगे और इसके उपर कन्नी की सिलाई लगा कर इसे बंद कर देंगे और यह हमने सिलाई लगा कर अपनी पट्टी को बंद कर दिया है और यहाँ पर हम एक हुक और उसके उपर बटन लगा लेंगे और इसी के साथ हमारे डिजाइन बनकर तयार हो गया है तो दोस्तों इसके बाद भी इस डिजाइन को बनाने में आपको कोई भी प्रोब्लम है तो आप नीचे दे गए वार्टसप नंबर पर मैसेज करके हमसे हैल्प ले सकते हैं हमारा डिजाइन आपको कैसा लगा है हमें कोमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें तो जल्दी मिलते हैं नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए थेंक्यू फूर वोचिंग